स्पाइडर मैन ने अपने जिंदगी में बहुत सारे अच्छे काम किये हैं बट मार्वल जॉंबी सीरीज में वो कुछ ऐसा कर देता है जिसके बारे में तुम सोच भी नहीं सकते स्टोरी के स्टार्ट में हम देखते हैं कि सारे एवेंजर्स जॉंबीस बन चुके हैं और अनफॉचिनेटली धीरे धीरे स्पाइडर मैन भी इनफेक्ट हो रहा है इस सिच्वेशन में वो आंट में और मैरी जेन से मिलने जाता है बट मैरी जेन को देखने के बाद वो खुद को कंट्रोल नहीं कर पाता और वो उसे कच्छा जबा जाता है आंट में ये सब देखके चौक जाती है और स्पाइडर मैन उनसे कहता है कि आप प्लीज एक रूम में जाके खुद को लॉक कर लीजिए क्योंकि मैं खुद को कंट्रोल नहीं कर पा रहा लेटर ओन गैलेक्टर्स को खाने के वज़े से स्पाइडर मैन के पास कॉजमिक पावर्स आ जाती है और वो एक नई युनिवर्स में टेलिपोर्ट हो जाता है जहां हमें पता चलता है कि स्पाइडर मैन ने उस दिन आंट में को भी जिन्दा नहीं छोड़ा था इतना सब करने के बाद उसे खुद को स्पाइडर मैन कहने का भी मन नहीं कर रहा था और इसी वज़े से वो अपनी पूरी स्किन को खीच के निकाल देता है ताकि वो कभी भी उस पीटर को ना देख पाए जो आंट में मैरी जेन से प्यार करता था बाई देवे मैं तुम सबसे एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ पेंट कमेंट में मैंने अपने नए चैनल की लिंक दी है और अगर तुमें कॉमिक्स के सिवाए मुझे में कुछ अच्छा लगता है तो प्लीज उस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना